बिलाल भी यह बताइए कि पहले आप टीम में आते हैं और इचानक से गाइब हो जाते हैं उसके बाद आप नजर नहीं आते हैं क्या अपनी पूरी मेनत कर रहे हैं आप जी देखें जैसे प्रफेशनल जारती बात है कि मैं सीजन भी खेला हूँ जितना मोका मिला है मेरा खेल अब तो जारती बात आपको बता कि डिपेंड करता है सेलेक्शन कमेटी पे इनके मैने बैंट पे कहां पे अवेलेबिलिटी है या क्या है तो अपनी कोशिश पूरी है डिमेस्टिक भी खेल लो उसमें प्रफार्मस अला का शुकर अची है और गाहे बगाहे आपको बता कि जो जितनी भी हो रही है प्रफार्मस आपके सामने है सारी सीनियर किलाडियों का ये बड़ा शिक्वार है खासतोर पे आप हो अमर अक्मल हो और दीगर जो प्लेयर्स है उनको सेकंड एलेवन में डाल दिया जाता है और जो वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि परस्ट एलेवन बी उठा के देख लेएं पहले दूने सीजन की मेरी प्रफार्मस देख लेएं उमर अक्मल की देख लें कि सी और की भी देख लेएं जो सीनियर्स प्लेयर यह मेरा ख्याल है तो जितना उन से भी हो पार है मेरा अच्छा कर रहे हैं अपने हिसाथ से हर बंद अच्छे करनी कि कोशिश करता है हम भी लगे हूँ है देखें होप फुली के उमीद है कि अप चेंज हुई है चीजे नहीं स्लेक्शन कमेटी आई है उमीद करते हैं कि यह सोचेंगी प्ले Years के बारे में बिए और सब्सक्राइं वाले टीपार्ट्मेंड जो हो एक कही तक मैं पकिल सपर्ड कनESE में लेपक्पाहे रहा हूँ में बिए खैलने भी नहीं जाता इसी वजह है क्योंकि आपको बदा करण कुछ टेस्स आ जाते हैं एक दो यह कुछ होते हैं तो मैं कोशिश करता हूं कि यहां पर रहा कि अपनी गेम को इंप्रूफ किया जाए और मेरा कोई भी प्लैन नहीं है कि मैं लीग इधर खेलने जाओं कि अभी फोकस ही है कि जब तक खेल रहा हूं पाकिसान में रहा कि अप भी अवैलबरेल्डी को शोग या जाए जितना लिप थी यह थी तरह सब्स्क्राइस कुछ अपना जाने हैं झाल cq